दोस्तों, आज हम छोटा मच्छी का करी बनाएंगे। पहले क्या करना है, छोटा जो छोटा जो मच्छी है वो फ्राई करके रख लेना है, ऑयल में फ्राई करके बस। तो हमने जो कुछ छोटे मच्छी जो है नेट से पकड़े थे, झील से, तालाब से पकड़े थे, तो अभी उस मच्छी को पहले हमने थोड़ा फ्राई कर लिया। अभी हम कढ़ाई पे यानी ओवन पे थोड़ी कढ़ाई डालेंगे, उसके अंदर ऑयल डालें। हमने दोनों तरह के ऑयल डाले, एक है आ, मतलब रिफाइंड ऑयल और ये मेरा खाने का तरीका है। रिफाइंड ऑयल के साथ साथ हम मस्टर्ड ऑयल भी डालते हैं। मस्टर्ड ऑयल में थोड़ी तेज़ रहती है, रिफाइंड ऑयल क्या रहता है, हेल्थ के लिए अच्छा रहता है। तो दोनों तरह का ऑयल हमने डाल लिया। अभी कढ़ाई गर्म होने वाला है। ये इंडक्शन है दोस्तों, इलेक्ट्रिक से चलता है। तो इसके बाद हम थोड़ा इसमें प्याज डालेंगे दोस्तों। देखो हमने प्याज डाल लिया। आज छोटा मच्छी का करी बनाएंगे आपको दोस्तों। पहले से हमने छोटा मच्छी जो है फ्राई करके बस ऑयल में डाल के फ्राई करके रख दिया है। छोटा मच्छी को साफ़ सुथरा करके ऑयल में थोड़ा फ्राई, आधा फ्राई करके रख दिया है। अभी इधर हमने प्याज डाल लिया है और थोड़ा पटेटो जो है, आलू है, आलू के पीसेस बना के उसके अंदर डाल लिया है। अभी इन दोनों को हम कुछ मिनट, पाँच छः मिनट, ठीक है, मतलब जब तक ये ठीक से फ्राई ना हो जाए, थोड़ी थोड़ी लाल ना हो जाए। थोड़ी सी हमने टमाटर भी डाल दिया दोस्तों इसके अंदर, टमाटर अच्छा आप भी डाल सकते हैं। तो इसको हमने फ्राई कर लिया दोस्तों। थोड़ा अभी इसमें नमक डाल रहे हैं, हिसाब से आप जितना बनाते हैं उसी हिसाब से नमक डालना है दोस्तों। टेम्परेचर 220 डिग्री पे रखा है दोस्तों, आपको दिख रहा है दोस्तों। इंडक्शन कुकर में, इंडक्शन में थोड़ी सी हल्दी डाला है, टर्मरिक। इसको ठीक से हम फ्राई करेंगे। टेम्परेचर थोड़ा घटा दिया है अभी, थोड़ा फ्राई होने देते हैं। तो दोस्तों आप भी अगर घर पे कुकिंग करना चाहते हैं तो इससे सीख सकते हैं। अगर आप छोटा मच्छी का करी बनाना चाहते हैं, छोटा फ़िश करी, तो पहले छोटा फ़िश को आधा फ्राई कर लेना ऑयल में, उसके बाद उसको रख देना है। फिर ऐसे जैसे कर रहे हैं ऐसे करना है। थोड़ी सी हरा मिर्च, हरा मिर्च हमने डाले हैं, दो तीन हरा मिर्च, ज़्यादा मिर्ची हम नहीं खाते हैं तो मिर्ची दो तीन हरा मिर्च डाले हैं दोस्तों। तो ये जो फ़िश करी है, छोटा मच्छी का फ़िश करी है, Small Fish Curry है, तो ये आप अपने घर पे भी बना सकते हैं। थोड़ी थोड़ी जो है मसाले दिया है, ठीक है। ये जीरा पाउडर है, आप जीरा के साथ धनिया पाउडर भी दिया है थोड़ा सा। एक्चुअली मेरे घर में फ़िश के लिए अलग से मसाला है, जो मैं खुद तो मतलब मीट मसाला के साथ अलग सी मसाले जो हैं, जीरा, धनिया, गरम मसाले, ये सारे चीज़ मिला के मैं अलग से फ़िश मसाला बना के रखता हूँ, क्योंकि मैं, मेरे को जब टाइम मिलता है मैं खुद ही फ़िश करी बना लेता हूँ।
क्योंकि मैं बचपन में जो है घर के बाहर रहा तो वहाँ खाना बनाना पड़ा तो तब से मैंने खाना बनाना सीखा है। तो मेरे ज़िंदगी के ज़्यादातर टाइम मैं घर के बाहर रहा तो मुझे खाना बनाना आता है। और फ़िश करी तो ऐसे मेरा फेवरेट है। जो लोग वेजिटेरियन हैं, हम उनको समान रिस्पेक्ट करते हैं दोस्तों। अभी हमने थोड़ा अदरक और जिंजर, ठीक है, अदरक और जिंजर दोनों का मिक्सचर दिया है इसमें, ताकि इसमें थोड़ी खुशबू आ जाए और ये थोड़ा टेस्टी मतलब हो जाए। तो अच्छी खुशबू निकल रही है। अभी थोड़ी सी और ऑयल डालते हैं, ये मस्टर्ड ऑयल है, हमने डाल लिया ताकि ये जो पटेटो है नीचे जल ना जाए, लग ना जाए, ठीक है। तो अभी थोड़ी देर पहले हमने अदरक और जिंजर का जो है मिक्सचर है उसको हमने मिक्स करके रखा था, उसको भी डाल दिया है। अभी जो फिश हमने फ्राई किया था पहले से उसको इसके अंदर डाल दिया और इनसे मिला लिया। देखो दोस्तों एकदम। अभी इसमें थोड़ी सी पानी डालेंगे थोड़ी देर में, देखो थोड़ा मिला लेते हैं। इस ये जो ग्रेवी है बना है, ये जो सूखा सूखा मसालेदार चीज़ जो पोटैटो के साथ प्याज के साथ लगे हुए ना, इसको हम फिश के साथ मिला रहे तो क्या वो जो टेस्ट है एक्सचेंज हो, वो जो मसाले जो है एक्सचेंज हो। थोड़ी देर में हम इसमें थोड़ी सी पानी डालेंगे, तब तक इसको थोड़ी सी फ्राई कर लेते हैं। अभी थोड़ी सी पानी डाल रहे हैं, हाँ थोड़ी सी पानी डाल के इसको मैग्नेट करेंगे दोस्तों, मतलब इसको मिलाएंगे। मैं तो, क्योंकि फ़िश करी नाम है तो इसमें ग्रेवी रहना ही चाहिए, तो ग्रेवी बिल्कुल ज़रूरी है। ये छोटा छोटा फ़िश है, ये फ़िश का नाम जो है मोरोल्ला फ़िश है, ये लोकल लैंग्वेज है वेस्ट बंगाल का। आप कोई भी छोटा मच्छी का ऐसे कर सकते हैं। इसके अंदर हम थोड़ी सी कैप्सिकम डाल दिया दोस्तों, ठीक है, थोड़ी सी टमाटर और प्याज काली। प्याज बोले तो ऑनियन का जो छोटी छोटी काली होते हैं ना, ऑनियन से जो रूट निकलता है ना, ऑनियन ऑनियन प्लांट्स बोल सकते हैं, उसको पीस थोड़ी सी डाले हैं, थोड़ी सी कैप्सिकम, थोड़ी सी टोमेटो। हम थोड़ा टेस्ट करें इसका टेस्ट कैसा है। ये जो छोटी फ़िश का जो करी है इसमें थोड़ी सी शुगर डालना पड़ता है, शक्कर डालना पड़ता है, थोड़ी सी मीठा हो जाए। देखो ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा ही शक्कर डाला हूँ अभी, क्योंकि इसका टेस्ट थोड़ी सी मीठी होना चाहिए और थोड़ी मतलब मीठा और मिर्ची में ऐसे कंडीशन, मतलब जैसे हजमोला या चटमोला रहता है ना, हर तरह का टेस्ट, तो ये ऐसी होना चाहिए, थोड़ी सी मीठी, थोड़ी सी तीखी। और थोड़ी सी हम लोग अभी अदरक और जिंजर का जो मिक्सचर है थोड़ा और हम डाल रहे हैं इसको, और इसको मिक्स कर रहे हैं दोस्तों। अभी इसके ऊपर हमने ढक्कन डाल दिया है और वेट करते हैं, दस मिनट तक वेट करेंगे ताकि ये जो है मेल्ट हो जाए। फिश जो फ्राई करने के बाद बॉडी स्ट्रांग हो जाता है, आलू भी स्ट्रांग हो गया, मसाला लगे, थोड़ी सी मेल्ट या नरम हो जाएंगे ना, तो इस क्या करेगा, ये जो टेस्ट है एक्सचेंज करेंगे, फिश से टेस्ट बाहर आएंगे और फिश के अंदर से अंदर का चीज़ बाहर आएंगे, और ये ऑयल मतलब पानी में ये जो ग्रेवी में जो मसाले हैं ये फिश के अंदर चला जाएंगे, एक्सचेंज होगा। तो इससे क्या रहेगा, टोटल चीज़ों का जो टेस्ट है वो बढ़ेगा दोस्तों।
तो ये आप अपने घर पे बिल्कुल बना सकते हैं जैसे हम बना रहे, ये एकदम घर की चीज़ों से बना सकते हैं। आप इसके लिए ज़्यादा मेहनत, ज़्यादा बाहर की चीज़ खरीदने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, बिल्कुल आप बना सकते हैं। ठीक है, तो ऑलमोस्ट फाइव सिक्स मिनट्स हो गया है बोलते बोलते, क्योंकि हम वीडियो को बीच में फास्ट कर दिए थे। तो इसमें हमने सारे मसाले डाल दिए दोस्तों ऑलमोस्ट। अभी भी कुछ मसाले बाकी हैं, हम डालेंगे। अगर आपके घर में हो तो आप डाल के बना, बना सकते हैं। अगर आपके घर में वो मसाले नहीं है तो कमेंट में बताओ उसकी ऑल्टरनेटिव क्या डाल सकते हो, वो मैं बता दूंगा। आप समझ रहे हैं ना मेरे बात। मैं सा-, जो भी चीज़ डालता हूँ, अगर वो चीज़ आपके घर पे नहीं है तो कमेंट में हमसे पूछो उसके ऑल्टरनेटिव आप क्या दे सकते हैं, वो मैं बता सकता हूँ। या फिर एक दो चीज़ अगर स्किप भी हो गया तो टेस्ट में ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं आएगा, क्योंकि मैंने जैसे बनाए हैं आपको भी ऐसे ही बनाना है। अभी जो टेम्परेचर है इंडक्शन कुकर का, ये 200 डिग्रीज के आसपास है। तो हमने उठा लिया ढक्कन, देखो पानी कम हो गया, थोड़ी सी नरम हो गया है। ठीक है, अभी देखो थोड़ी सी हमने और मसाले डाले हैं इसके। ये जो अदरक का पाउडर था, अदरक का जिंजर का, उसके साथ थोड़ी सी मीट मसाला और वो मैं खुद <laughs> मेरा खुद स्पेशल है मैगी मसाला, मीट और मैगी मसाला थोड़ी थोड़ी मिला के हमने डाल दिया है। और थोड़ी सी पानी डाले हैं दोस्तों, क्योंकि इसमें थोड़ी एक अलग सी टेस्ट आएगा। मैं थोड़ी सी मैगी मसाला लेता हूँ, ये मेरा पर्सनल सीक्रेट है दोस्तों, मैं बताता हूँ आपके साथ। थोड़ा सा मीट मसाला, थोड़ी सी मैगी मसाला, दोनों को एक साथ मिक्स करना है। उसमें अंदर पानी डालना, थोड़ी सी अदरक और जिंजर का पेस्ट देना है, जिस मिला के उसके अंदर डाल देना है। तो ये मैंने कर लिया दोस्तों। थोड़ी सी कलर और थोड़ी सी लाने के लिए थोड़ी सी मिर्ची पाउडर और थोड़ी सी हल्दी दिया है, क्योंकि मेरे को और थोड़ा अच्छा कलर चाहिए था, तो कलर लाने के लिए मैंने किया। और थोड़ी देर पहले हमने अदरक और जिंजर का मिक्सचर भी डाल दिया है। हाँ, तो ये देखो अब बॉइल्ड हो रहा है दोस्तों। थोड़ी सी और शक्कर, क्योंकि मैंने टेस्ट किया है अभी, थोड़ी सी मिठास कम है। ठीक है, ये जो है थोड़ी स्वीट साइड रहेगा दोस्तों, तो मिर्ची भी रहेगा लेकिन स्वीट भी रहेगा। तो ये देखो दोस्तों, कुछ कलर तो अच्छा बने हैं, टमाटर भी घुल गए हैं। ठीक है, थोड़ी सी हम भी टेस्ट करके देखते हैं अभी टेस्ट क्या है इसका। ये अपने घर पे बिल्कुल बना सकते हैं। अगर आपको बनाने में कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है, आप कमेंट में हमसे पूछो, हम आपको बता देंगे। कोई भी छोटा मच्छी का आप अगर आप करी बनाना चाहते हो घर पे, आप अगर वो चाहते हो बहुत टेस्टी हो, आप किसी को इनवाइट करके खिलाना चाहते हो, तो ये बिल्कुल कर सकते हो, कोई भी छोटा मच्छी बाज़ार से। ठीक है, ये जो हमने मच्छी लिया है मोरोला, इस मच्छी का लेंथ जो है टू से थ्री सेंटीमीटर तक है, बस इतना ही छोटा है। लेकिन ये मच्छी बहुत महंगा है और टेस्टी भी है। तो मैंने पहले इसको साफ़ करके इसको फ्राई करके रख दिया था, बाद में ये सब चीज़ किया आपके सामने एक करके कैसे डाला है वो सब चीज़ दिखा है। तो अभी और एक बार टेस्ट करेंगे तो इसको, क्योंकि हम ये जो मतलब मैं थोड़ा परफेक्शनिस्ट हूँ, मेरे को चीज़ें परफेक्ट बिल्कुल पसंद है।
तो थोड़ी सी और टाइम वेट करते हैं, दो तीन चार मिनट में ये हो जाएगा, उम्मीद करते हैं। तब तक वीडियो को थोड़ा फास्ट कर देते हैं। दोस्तों आपने अगर पहले कभी भी मच्छी का करी नहीं बनाए हैं तो ये देख लीजिए, बिल्कुल बना सकते हैं, कोई रिस्क नहीं होगा दोस्तों। तो ऑलरेडी पाँच छः मिनट और हो गया दोस्तों, बोलते बोलते मैंने वीडियो फास्ट कर दिया था, फास्ट फॉरवर्ड। तो अभी देखो ग्रेवी थोड़ा कम हो गया है, मेरे को बहुत ज़्यादा ग्रेवी भी नहीं चाहिए। और मैं बचपन से खाना बनाता हूँ तो, और मच्छी करी तो मैं बिल्कुल बन, मतलब बचपन से ही बनाता हूँ। और फ़िश मेरा one of my favourite dishes है, ठीक है। तो आप बेझिझक आग बंद करके इसको बना सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम हुआ कमेंट में पूछिए, हम जवाब दे देंगे साथ ही साथ, ठीक है। और आपका कोई रिलेटिव्स है उसको भी ये वीडियो शेयर करिए ताकि वो भी अगर फ़िश करी बनाना चाहे तो बना सकते हैं। दोस्तों मैं बार बार इसीलिए टेस्ट करता हूँ क्योंकि मैं चेक करना चाहता हूँ, मैं जो चीज़ दिया हूँ, मसाले हो, नमक है, वो डालने के बाद टेस्ट में क्या फ़र्क आया है। इसीलिए मैं कम से कम कुछ भी खाना बनाता हूँ बीच में दस बार उसको टेस्ट करता हूँ। तो ये ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि आप कुछ भी बना देते हो, अगर आप नमक बाद में देते हो तो क्या रहेगा, ग्रेवी में नमक रहेगा लेकिन मच्छी के अंदर नमक नहीं जाएगा। तो एक चीज़ है, तो इसीलिए सारे चीज़ टाइम पे देना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। अगर आप खाना बनाते हो तो आपको भी ये सारे चीज़ पता होगा, लेकिन कुछ लोग होता है मच्छी करी, ये छोटा मच्छी का करी जो है, कुछ लोग छोटा मच्छी करी बनाना नहीं आता उनको, अगर वो अगर देख के बनाते हैं तो उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों। तो मेरा जो करी है वो रेडी हो गया दोस्तों, ऑलमोस्ट रेडी हो गया। मैं थोड़ी सी जो ग्रेवी है उसको कम करना चाहता हूँ क्योंकि ज़्यादा ग्रेवी मुझे मुझे चाहिए नहीं है। और ये राइस के साथ खाने के लिए परफेक्ट है, छोटा मच्छी की curry, small fish curry and rice. थोड़ी सी मैंने अदरक की पाउडर, अदरक और जिंजर के मिक्सचर और डाल दी लास्ट मोमेंट में। क्यों डाली मैं आपको बताता हूँ। इससे क्या रहा है कि वो जो अदरक और जिंजर के खुशबू है, क्योंकि वो पहले डाले थे ना, तो बॉयल करने के साथ साथ अदरक और जिंजर का जो खुशबू है वो चला जाता है। तो लास्ट मतलब बंद करने के दो चार मिनट पहले ये करना है। उसके बाद हमने थोड़ा धनिया पत्ता डाल दिया ऊपर, ये बहुत ज़रूरी है, धनिया पत्ता आपको डालना पड़ेगा। धनिया पत्ता डालने के बाद आप ज़्यादा टाइम बॉयल नहीं कर पाओगे क्योंकि धनिया पत्ता अगर बॉयल्ड हो गया ना तो उसकी खुशबू जो है वो मिट जाएगा। उसके बाद थोड़ी सी एक दो मिनट तक ही बॉयल कर सकते हैं। देखो दोस्तों, थोड़ी सी ऑयल ऊपर में डाल देता हूँ ताकि वो ऑयल जो है वो ग्रेवी के ऊपर मतलब वो फ्लोट करे, जो देखने में फ़िश करी का आइडियल लगता है, देखने में अच्छा के लिए। फिर मैं एक मिनट के लिए, बस एक मिनट के लिए मैं इसको बंद कर देता हूँ, ठीक है, ताकि ऊपर का जो ऑयल है मतलब वाटर है वो भैप मतलब जो है वो बाहर ना निकल पाए, सब स्टीम होके बाहर ना निकल पाए। तो ये ऑलमोस्ट रेडी हो गया दोस्तों। दोस्तों आपको ये कैसा लगा? अभी हम इसमें थोड़ी सी जीरा पाउडर डाल के उठा लेंगे, थोड़ी सी जीरा पाउडर डाल के एकदम लास्ट मोमेंट में, ज़्यादा मैंने बंद कर दिया एकदम, क्योंकि फ़िश करी जो है रेडी हो गया दोस्तों।
क्योंकि जीरा पाउडर डाल, जीरा पाउडर डालने से इसका खुशबू आती है दोस्तों। तो दोस्तों आपको ये छोटा फ़िश करी का ग्रेवी कैसा लगा दोस्तों? आपके सामने बनाया दोस्तों, इसका टेस्ट खतरनाक है, बहुत बढ़िया टेस्ट है दोस्तों, आपको बता नहीं सकता। तो आपके मेहनत से, मतलब आपके लिए इतनी मेहनत से वीडियो बनाया दोस्तों, इतना लंबा वीडियो, इसके लिए एक लाइक तो बनता है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो।